Hi guys, I am Tanya और आ गए हम वापस आपके लिए नई वैकेंसीज़ के साथ। हम हमेशा आपके लिए बहुत अच्छी वैकेंसीज़ लाते हैं, नोटिफिकेशंस लेकर आते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। इस बार भी हम बहुत अच्छी वैकेंसीज़ के साथ आए हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस बार वैकेंसी आई है SSB ODISHA की तरफ से। इन्होंने निकाला है PGT Recruitment 2024। PGT क्या होता है? पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की पोस्ट के लिए, यानी जो पोस्ट ग्रेजुएटेड टीचर्स हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कितनी वैकेंसीज़ है हमारे पास? 1061 टोटल, इतनी सारी वैकेंसीज़ अवेलेबल हैं। बहुत अच्छा मौका है ये आपको जितने भी टीचर्स हैं उनके लिए अप्लाई करने का। अगर आप एक टीचर हैं तो आपको ये स्लाइड पूरी देखनी चाहिए। इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे important dates क्या रहेंगी, qualifications क्या रहेंगी, एज लिमिट्स क्या रहेंगी, हर कैटेगरी के हिसाब से फ़ीस क्या डिसाइड की गई है, Selection Process कैसे क्या रहेगा, एग्ज़ाम प्रोसेस, Exam Pattern क्या रहेगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ वेबसाइट क्या रहेंगी। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। सबसे पहले हम बता देते हैं आपको कि टोटल पूरा इसका ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है, भाई पोस्ट क्या है, वैकेंसीज़ क्या है, एडवर्टाइजमेंट नंबर वगैरह जो भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है छोटी छोटी हम आपको इस स्लाइड में बता देते हैं। ऑर्गेनाइजेशन का नाम तो हमने आपको वीडियो के स्टार्ट में ही बता दिया था, क्या है, स्टेट सिलेक्शन बोर्ड यानी SSB, ये इसके ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। जिन्होंने वैकेंसी निकाली है कौन सी पोस्ट के लिए, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की पोस्ट के लिए यानी PGT की पोस्ट के लिए। वैकेंसीज हमने आपको वीडियो के स्टार्ट में ही बताई थी, आप वापस देख लीजिए। 1061 इतनी सारी वैकेंसीज है। एडवर्टीजमेंट नंबर इसका ये है। कैटेगरी क्या है, GOVERNMENT JOB है। ये हम आपको हमेशा GOVERNMENT JOB के साथ, गवर्नमेंट वैकेंसीज के साथ आते हैं। कैटेगरी हमने GOVERNMENT JOB, ठीक है। Mode of application is online, आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। आप पूछेंगे भी कहाँ जाके अप्लाई करना है, वीडियो के एंड में वेबसाइट बता देंगे तो आपको वहाँ जाके अप्लाई करना है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट्स क्या रहेंगी, एटीन्थ मार्च से एटीन्थ अप्रैल तक रहेगी, 11:45 PM तक। इस बार इन्होंने टाइमिंग भी सेट किया है कि भाई 11:45 अगर 11:50 हो गए तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, 11:45 फिक्स टाइमिंग है। इस टाइम पे ही आप जो है लास्ट डेट तक अप्लाई कर सकते हैं, इसके बाद पोर्टल्स बंद हो जाएंगे। तो याद रखिएगा 18 मार्च यानी डेट शुरू हो चुकी है अप्लाई करने की। टाइम मत वेस्ट कीजिए, आप टीचर्स हैं, अप्लाई करना चाहते हैं इसके लिए तो फटाफट जाके अप्लाई कीजिए। लास्ट डेट इसकी 18 अप्रैल, नेक्स्ट मंथ बंद हो जाएंगे पोर्टल्स। Selection Process क्या रहेगा, एक रिटर्न टेस्ट होगा और करियर असेसमेंट होगा। जॉब लोकेशन उड़ीसा की तरफ से आई है तो इसकी जो है जॉब लोकेशन उड़ीसा रहेगी, आपको उड़ीसा जाना पड़ेगा इस जॉब के लिए। अब आ गई बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, ऑफिशियल वेबसाइट। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ जाएंगे आपको तो कुछ और भी छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन चाहिए या जो कुछ भी चाहिए आपको उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी।
अब हम बात कर लेते हैं important dates के बारे में। हर इवेंट की डेट अलग अलग है। जैसे इसकी जो नोटिफिकेशन की रिलीज़ डेट है वो है सात मार्च 2024, यानी नोटिफिकेशन तो भाई निकल चुका है, हम आपको बता रहे हैं अभी। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट इसकी हमने आपको पहले वाली स्लाइड में बता दी थी, वापस रिकैप कर लेते हैं। 18 मार्च 2024 ये इसकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की जो पहली डेट है तब से आपके शुरू हो चुका है। इसकी जो एंड डेट है यानी लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है 18 अप्रैल 2024 11:45 PM। इसके बाद वापस अप्लाई नहीं कर सकते, पोर्टल्स बंद हो जाएंगे। एग्ज़ाम डेट इसकी अब तक आई नहीं है, टू बी नोटिफाइड है, माने अब तक सिर्फ इसका नोटिफिकेशन आया है। एग्ज़ाम डेट्स जब आएंगी वो भी हम आपको बता देंगे। जब भी आएगी नए वीडियो के साथ हम वापस आ जाएंगे। फिर हम बात कर लेते हैं कि भाई अब नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ क्या है। हर सब्जेक्ट में बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं उसमें बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं। जैसे बॉटनी के अंदर है 29 वैकेंसीज, अगर आप एक बॉटनी के टीचर हैं तो उसमें 29 वैकेंसीज आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। कॉमर्स के टीचर हैं तो उसमें 21 वैकेंसीज़ हैं। केमिस्ट्री के टीचर हैं तो भी 35 वैकेंसीज़ हैं। इंग्लिश के टीचर तो भाई बहुत ही अच्छा 148, इतनी सारी वैकेंसीज है, जो भी इंग्लिश के टीचर्स हैं वो यहाँ पे जाके अप्लाई कर सकते हैं। इकोनॉमिक्स के टीचर्स हैं तो 141, इसमें भी बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं। एजुकेशन सब्जेक्ट है आपका तो 50 वैकेंसी है। जियोलॉजी मतलब इसमें तो भाई दो ही हैं, तो जल्दी अप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि सिर्फ दो वैकेंसीज है, दो सीट्स ही हैं वहाँ पे। जियोग्राफी के अंदर भी पाँच है, इसमें भी कम है। होम साइंस के अंदर भी सात ही वैकेंसीज़ हैं। ओहो, और हिंदी के अंदर तो सिर्फ और सिर्फ एक वैकेंसी अवेलेबल है, यानी एक सीट अवेलेबल है, तो आपको इसमें अप्लाई करना पड़ेगा। अब हम बात करते हैं और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं। हिस्ट्री, इसमें हिस्ट्री में तो सबसे ज़्यादा वैकेंसीज यानी सबसे ज़्यादा सीट्स अवेलेबल हैं, 146 सीट्स अवेलेबल है हिस्ट्री के अंदर। अगर आप हिस्ट्री के टीचर हैं तो वेट मत कीजिए, फटाफट से अप्लाई कर लीजिए। नेक्स्ट सब्जेक्ट हमारा क्या है, IRPM। IRPM के अंदर तो सिर्फ दो वैकेंसीज हैं, यानी दो सीट्स अवेलेबल हैं, तो फटाफट से अप्लाई कीजिए। अगर आपका सब्जेक्ट है लॉजिक तो 38 वैकेंसीज, मैथमेटिक्स के अंदर तो 39 वैकेंसीज हैं, और अगर आपका सब्जेक्ट है उड़ीसा तो इसके अंदर 130 वैकेंसीज हैं, जितने भी उड़ीसा के लोग हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साइकोलॉजी के अंदर है सात वैकेंसीज, यानी सात ही सीट्स हैं, तो इसमें भी आपको जल्दी करना पड़ेगा। बहुत कुछ कुछ सब्जेक्ट्स में कम कम सीट्स हैं तो उसमें आपको जल्दी अप्लाई करना पड़ेगा। फिजिक्स फिजिक्स सब्जेक्ट अगर आप पढ़ाते हैं तो 35 सीट्स अवेलेबल हैं उसमें। पॉलिटिकल साइंस के अंदर 144 सीट्स अवेलेबल हैं। सोशियोलॉजी के अंदर 15 सीट्स अवेलेबल है, सिर्फ 15 सीट्स हैं इसके अंदर। संस्कृत के अंदर 38 सीट्स हैं। अभी और भी सब्जेक्ट्स हैं, ख़त्म नहीं हुए हैं। अब हम देख लेते हैं तेलुगु। तेलुगु के अंदर है सिर्फ दो सीट्स, उर्दू में एक और जुओलॉजी में 25। तेलुगु में तो सिर्फ दो सीट्स हैं, इसके अंदर भी फिर कितने सारे लोग अप्लाई करेंगे, सिर्फ दो सीट्स है, पता नहीं किसको मिले।
उर्दू में तो सिर्फ एक ही एक ही जने को मिल सकती है। फिर तो टोटल हमारी कितनी, इतनी सारी 1061 वैकेंसीज हो गई, इतनी सारी सीट्स हैं। तो जितने भी टीचर्स हैं, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स हैं, वो इसमें जल्दी से जल्दी अप्लाई कर लीजिए। अब हम बता देते हैं आपको ऑनलाइन फॉर्म की डेट के बारे में। तो ऑनलाइन फॉर्म की जो डेट है वो स्टार्ट हो चुकी है 18 मार्च से। ये हमने आपको पहले वाली स्लाइड में बता दिया था। ये एक्टिव कब तक रहेगा लिंक इसका, 18 अप्रैल 2024 11:45 PM तक। इसके बाद अगर 12 बज गए, 1 बज गई, तब आपने सोचा कि चलो भैया आप अप्लाई करते तो नहीं हो सकता, पोर्टल्स बंद कर दिए जाएंगे। तो ये डेट याद रखिएगा, 18 मार्च से शुरू होगा और 18 अप्रैल पे ख़त्म हो जाएगा। फिर हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस। हम आपको हर वीडियो में बताते हैं कि जो एप्लीकेशन फ़ीस होती है हर कैटेगरी के हिसाब से अलग अलग डिसाइड की जाती है। जो अनरिजर्व कैटेगरी है उसके लिए एप्लीकेशन फ़ीस है पाँच सौ रुपये, S E B C category के लिए भी पाँच सौ रुपये इसकी एप्लीकेशन फ़ीस है। जो स्केड्यूल्ड कास्ट है उनके लिए दो सौ रुपये फ़ीस है, स्केड्यूल्ड ट्राइब के लिए भी दो सौ और पी डब्ल्यू डी के लिए भी दो सौ। ये सब कैटेगरीज हैं, इनके लिए ये एप्लीकेशन फ़ीस तय की गई है। अब हम बात करते हैं Eligibility Criteria यानी एजुकेशनल Qualifications क्या रहेंगी। हर सब्जेक्ट के हिसाब से एजुकेशनल Qualifications जो है वो अलग अलग डिसाइड की गई है। अब जो पोजीशन है PGT के लिए जो अप्लाई करना चाहते हैं, इसमें इन सब्जेक्ट्स के लिए क्या क्या सब्जेक्ट्स हैं, बॉटनी हो गया, केमिस्ट्री के टीचर्स हो गए, इकोनॉमिक्स हो गया, English, geography, Hindi, history, mathematics, physics, political science, Sanskrit और जूलॉजी। इन सब सब्जेक्ट्स के लिए जो अप्लाई करना चाहते हैं टीचर्स, उनके पास क्या होना है, एक बीएड डिग्री होनी ज़रूरी है। बीएड कर रखी हो उन्होंने तो वो ये सब सब्जेक्ट्स की वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब बात कर लेते हैं, या फिर उनके पास एक मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए और उन्होंने अगर किसी ना जाने माने कॉलेज से अगर सिक्स ये छः साल का पोस्ट ग्रेजुएट मास्टर्स डिग्री कर रखी हो किसी भी जाने माने कॉलेज से, वो भी चलेगा। जो अप्रूव की हो किसने, बाय एन सी ई आर टी, उन्होंने अप्रूव कर रखा हो। और इम्पॉर्टेंट चीज़, फिफ्टी परसेंट मार्क्स से वो पास होने चाहिए, पचास परसेंट तो भी वो लाने ही चाहिए इसके अंदर। फिर जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने किसी जाने माने कॉलेज से अच्छी खासी डिग्री ले रखी होनी चाहिए, यानी बीएड की डिग्री हो रखी होती है, या फिर उन्होंने डिग्री ली होती है national council for teachers education के द्वारा, इनके द्वारा उन्होंने एक बीएड की डिग्री ली होती है। फिर जो पोजीशन है PGT की, इन कॉमर्स के अंदर, एजुकेशन के अंदर, जूलॉजी के अंदर, home science, logic, philosophy, psychology, sociology, IRPM, Telugu, Urdu, इन सब सब्जेक्ट्स के लिए बीएड की डिग्री है वो कंपलसरी नहीं है। ये जो टीचर्स है वो अप्लाई कर सकते हैं विदाउट अ बीएड डिग्री।
अब हम बात कर लेते हैं एज लिमिट्स की कि भाई अब एज लिमिट्स क्या रहेगी। हमने आपको सब बता दिया कि भाई सब्जेक्ट्स क्या रहेंगे, हर सब्जेक्ट की वैकेंसीज के बारे में बता दिया, Qualifications भी बता दी। अब एज क्या रहेगी, जो मिनिमम एज है वो है ट्वेंटी वन ईयर्स, मैक्सिमम एज है थर्टी एट ईयर्स। इससे कम के ट्वेंटी ट्वेंटी वन ईयर्स से कम के लोग अप्लाई नहीं कर सकते और थर्टी एट ईयर्स से ज़्यादा के लोग अप्लाई नहीं कर सकते। ये इसकी मिनिमम और मैक्सिमम एज रहेगी। अब हम बात कर लेते हैं Selection Process की। जो Selection Process है वो दो स्टेजेस में डिवाइड किया गया है, स्टेज वन और स्टेज टू। ये हमने आपको वीडियो के स्टार्ट में बता दिया था क्या दो चीज़ें रहेंगी, एक रहेगा रिटर्न टेस्ट और एक रहेगा करियर असेसमेंट। कितने मार्क्स का होगा रिटर्न टेस्ट, तो भी हमारा होगा एक सौ पचास मार्क्स का, और करियर असेसमेंट रहेगा हमारा पचास मार्क्स का। तो ये दो स्टेजेस में डिवाइड किया गया है, वन फिफ्टी मार्क्स का होगा, पचास मार्क्स का होगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं सैलरी की कि अब देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी सैलरी है, तो इस चीज़ को बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। Forty four thousand nine hundred से इसकी स्टार्टिंग सैलरी है, कहाँ तक जाएगी, one lakh forty two thousand four hundred तक इसकी सैलरी जाएगी। और इसका जो मैट्रिक्स लेवल है वो है टेन, लेवल टेन तक का। अब इतनी अच्छी सैलरी है तो कोई टीचर इतनी अच्छी सैलरी तो मिस करना नहीं चाहेगा। सोचते होंगे लोग कि भाई एक टीचर की सैलरी क्या ही मिलेगी, टीचर्स को क्या ही सैलरी मिलती होगी। अब इतनी अच्छी सैलरी पे कर रहे हैं तो छोड़ना तो नहीं चाहिए इस मौके को। अब हम बात कर लेते हैं कि भाई Exam Pattern क्या रहेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ तो इस स्लाइड को अच्छे से देखिएगा। Exam Pattern क्या रहेगा, आपका एग्ज़ाम होगा ओ एम आर शीट्स पे, तो आपको ओ एम आर शीट्स पे आपका एग्ज़ाम रहेगा। कितने मार्क्स का होगा, एक सौ पचास मार्क्स का। ये हमने आपको पहले वाली स्लाइड में ही बता दिया था। अब ये सारे पॉइंट्स भी आप ध्यान से देखिएगा। जो एग्ज़ाम, इसका जो रिटर्न एग्ज़ाम है उसमें सौ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे, यानी सौ एम सी क्यूज़ आएंगे। रिटर्न टेस्ट होगा वो टोटल होगा वन फिफ्टी मार्क्स का। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है इसके फोर्टी परसेंट, यानी चालीस परसेंट तो भी लाना कंपलसरी है। इससे कम का होगा तो आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन ये कुछ कैटेगरीज हैं, इनके लिए थर्टी परसेंट डिसाइड किया गया है। क्या क्या कैटेगरीज हैं, S C, S T, S E B C और पी डब्ल्यू डी। इन कैटेगरीज के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स कितना तय किए गए, थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट तक लाएंगे तो क्वालिफाई हो जाएंगे, इनका सिलेक्शन हो सकता है। हर क्वेश्चन जो है वो कैरी करता है वन पॉइंट फाइव मार्क्स का, मतलब हर जो करेक्ट आंसर है उसके लिए उनको मिलेगा पूरा एक मार्क्स, एक मार्क्स उनको मिलेगा अगर सही होगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, नेगेटिव मार्किंग होगी। हर अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत लिख दिया है तो उसका ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क्स कटेगा। तो ध्यान से सोच समझ के अपने आंसर्स को आप दीजिएगा, क्योंकि अगर गलत गलत कर दिया तो भी आपके ज़ीरो पॉइंट फाइव मार्क्स कट जाएंगे। तो सोच समझ के आंसर कीजिएगा। अब हम आपको बता देते हैं ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे जाकर के आपको जितनी भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए एक्स्ट्रा वो सारी इन्फॉर्मेशन इस वेबसाइट पे मिल जाएगी। आई होप हमने आपको अच्छे से बताया हो आज की वैकेंसी के बारे में। बहुत अच्छी वैकेंसी है, इतनी अच्छी वैकेंसी है, इतनी अच्छी सैलरी दे रहे हैं टीचर्स के लिए और हर सब्जेक्ट में आप जो जो सब्जेक्ट के टीचर्स हैं उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। हम वापस आएंगे आपके साथ नई वैकेंसीज़ के साथ, नई गवर्नमेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.